सो हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Techno Gaming पर। सो, दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही सही चीज़ बताने जा रहा हूँ कि जो आपकी Pubg Mobile है, आपको पता होगा Pubg Mobile ban हो चुकी है इंडिया में, और उसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो अपने एंड्रॉयड में। मतलब डाउनलोडिंग तो अगर आपके पास होगी तो ठीक है, अगर नहीं भी होगी तो आप डाउनलोड भी कर सकते हो। और अगर आपके पास डाउनलोडेड है Pubg Mobile आपके फ़ोन में, उसको आप अपडेट कैसे कर सकते हो। Pubg का न्यू एरेंगल, एरेंगल 2.0 नया मैप भी आ जाएगा, उसको आप कैसे कर सकते हो अपने एंड्रॉयड डिवाइस में, ओ तो उसी के बारे में आपको मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपके पास Pubg Mobile पहले है तो आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और एक ऐप डाउनलोड करना है जिसका नाम है टैप टैप। ये देख सकते हो मेरे बिल्कुल सामने स्क्रीन पर एक ऐप है टैप टैप। ये ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। ये गूगल, गूगल पर आपको सिंपली मिल जाएगा, या तो फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और उसके बाद आपको वैसे तो यहीं पर दिख जाएगी Pubg Mobile, लेकिन आप ना यहाँ पर हज़ारों Pubg हैं, पता नहीं कितनी Pubg हैं इसमें, आपके मोबाइल में शायद कम हो या ज़्यादा हो, कुछ पता नहीं। और इसलिए आप सर्च कर लेना ऊपर Pubg Mobile, और सर्च कर लोगे आप तो आपको ये वाली Pubg डाउनलोड कर लेनी है, Pubg Mobile. ये वाली नहीं करनी, ये अलग है कुछ, इसका अलग सीन वगैरह होता है। ये जहाँ पर लिखा होगा ना साइड पर ग्लोबल, ग्लोबल वाली Pubg आपको डाउनलोड करनी है। ये और कुछ भी लिखा होगा के आर या सी, ये आप वैसे ना डाउनलोड करना, बाकी आपकी मर्जी, अगर आप ये डाउनलोड करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू एरा Pubg, और यहाँ से आपको अपडेट कर लेनी है। अगर आपके पास पुरानी Pubg है तो अपडेट कर लेना, अगर आपके पास Pubg नहीं है पहले तो आप यहाँ से सिंपल डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली अपनी Pubg Mobile खोलनी है और उसको एंजॉय करना है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि इस Pubg Mobile के अंदर क्या-क्या चेंजेस हैं हमारी पुरानी Pubg से, और आपको दिखा देता हूँ मैं सब कुछ इस वीडियो में। और अगर आप कुछ चाहते हो कि आ, मैं आपको बताऊं कि कैसे आईफोन में आईओएस में आप Pubg अपडेट कर सकते हो, वो भी बहुत इजी है, मैं आपको बता दूंगा। अगर आप चाहते हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। सो, अभी मैं आपको एंड्रॉयड की Pubg दिखा देता हूँ खेलकर, थोड़ा सा मतलब रिव्यू देता दे देता हूँ कि क्या क्या चेंजेस आ गए हैं इस Pubg के अंदर। ये देखो यहाँ पर सबसे पहले तो लोडिंग इसमें बहुत अलग से टाइप की हो रही है, बहुत अच्छी लग रही है वैसे ये लोडिंग। ये देखो यहाँ पर लोडिंग किस टाइप की हो रही है। और पहले पहले आपका पता ही होगा आपको। ये देखो पहले अपडेट भी आया हुआ है हमारा, पाँच एम बी का अपग्रेड है, जल्दी से अपडेट कर लेते हैं पाँच एम बी का। उसके बाद मैं आपको आगे क्या दिखा देता हूँ क्या करना होगा।
सो तीन एम बी का अपडेट हो गया। इसमें थोड़े बहुत मतलब जो Pubg पीसी है, Pubg पीसी के थोड़े थोड़े ग्राफिक्स देने की इन्होंने कोशिश की है, जैसे Pubg पीसी की तरह डोर वगैरह के ग्राफिक्स टेक्सचर्स चेंज कर दिया इन्होंने। और वैसे भी अच्छी बन गई है ये, आप खेलोगे तो आपको पता चल ही जाएगा। और हमारी लोडिंग होते हुए ये देखो, और इसके अंदर एक और नया फीचर है कि आप अपनी गेम के अंदर की लॉबीज़ भी चेंज कर सकते हो, वो भी बहुत एक अच्छा फीचर लगा मुझे। बाकी मैं दिखा देता हूँ आपको, जैसे हमारी गेम चलेगी सब कुछ आप देख ही लेना खुद। ये देखो हमारी गेम स्टार्ट होगी, सबसे पहले कलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हमारी लोडिंग हो रही है। ओके, ये देखो, अरे ओके टैप, और ये देखो ऐसी कुछ, ऐसा कुछ इंटरफेस है हमारी Pubg का। सो ये देखो यहाँ पर स्टार्ट का बटन भी नीचे आ चुका है, क्लासिक ऊपर अगर आपको चेंज करना है तो वहाँ से कर सकते हो। यहाँ पर हमारी आईडी आ रही है लेफ्ट हैंड टॉप साइड। और अगर आप दूसरी, ये देखो अभी मैंने लॉबी चेंज की, अगर आप इस तरफ स्वाइप करोगे तो अपनी आपकी लॉबी चेंज हो गई हो जाएगी। अगर आप उस तरफ से इस तरफ स्वाइप करोगे तो आपकी लॉबी फिर से चेंज हो जाएगी। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये देखो हमारी लॉबी चेंज हो चुकी है, आगे एक और लॉबी चेंज हो चुकी है। पीछे पीछे चलते हैं अब हमारी सिंपल लॉबी में। ये देखो दूसरी लॉबी में जाकर दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो हमारी लॉबी फिर से चेंज हो गई है। और अभी मैं आपको थोड़ा सा एक मैच लगाकर एक टेक्सचर या ग्राफिक्स वगैरह कह सकते हो आपको दिखा देता हूँ हमारी Pubg के ग्राफिक्स की कैसी इन्होंने Pubg के ग्राफिक्स चेंज कर दिए हैं। थोड़े बहुत चेंज किए हैं, कुछ खास फ़र्क भी नहीं, लेकिन ठीक है यार, अच्छे लगते हैं ग्राफिक्स ये। और न्यू एरेंगल है, एरेंगल टू पॉइंट ओ। बाकी चलती है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या इसमें और नया है। लोडिंग हो रही है और इसमें ज़्यादातर प्लेयर्स जो है इंडियन ही हैं। ये देखो हमारी Pubg चल पड़ी, कुछ ऐसी Pubg हो गई हमारी। ये देखो यहाँ पर, यहाँ से प्लेन उठाकर इन्होंने यहाँ पर रख दिया है। और मैं बहुत टाइम के बाद खेल रहा हूँ, ये फर्स्ट टाइम खेल रहा हूँ मैं ये वाली Pubg. ये देखो यहाँ पर और ही फैंसी सी लगा रखी है उन्होंने। और बाकी मैं आपको मैप के अंदर जाकर दिखाता हूँ। ये देखो हम एयरप्लेन में आ गए और Pubg का मैप कुछ ऐसा दिख रहा है अब। मैप का थोड़ा सी कलर्स डार्क कर दिए गए हैं और बाकी मैप तो सेम है, सब जगह वगैरह सब कुछ सेम है ऑलमोस्ट। और उतरते हैं हम कहीं पर और उसके बाद देखते हैं कैसा होता है।
और ये देख सकते हो आप, मैं थोड़े से घरों के पास उतर के चुका हूँ। और घरों का टेक्सचर देखो, अभी मेरे ग्राफिक्स शायद थोड़े लो पर ही होंगे, इसलिए कुछ ऐसा दिख रहा है आपको। अगर आप हाई ग्राफिक्स पर खेलोगे तो इससे भी अच्छा लगेगा। ये देखो डोर के थोड़े टेक्सचर्स चेंज किए हैं, ग्राफिक्स चेंज किए गए हैं, और बाकी थोड़े घर वगैरह भी चेंज किए गए हैं। और जो जॉर्ज पूल में एंड नोवो में वो होते थे, बंकर से होते थे, उनका भी थोड़ा चेंज किया गया है। मैंने एक मैच लगाया था, उसमें मैंने देखा वो भी चेंज किए हुए हैं इन्होंने। और ये देखो डोर देखो घर का। और कुछ खास चेंजेस तो नहीं है, बाकी मैप्स वगैरह सेम है, लेकिन अच्छी बना दी है इन्होंने गेम आगे से। और आप इसे एंजॉय कर सकते हो, क्योंकि बैन के बाद तो फिर बहुत मुश्किल होती थी गेम खेलने के लिए। ये देखो बाकी सब कुछ वैसा ही है और आप इंजॉय कर सकते हो इस गेम को आराम से खेलना। और बस फिर आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब भी कर देना। हमारे 547 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, जल्दी से हमारे 700 सब्सक्राइबर्स या जितने मर्जी है सब्सक्राइब करो, कंप्लीट करवा दो हमारे सब्सक्राइबर्स। So good bye.